पठान में जॉन का रोल कैसा है? इसकी एक जोलक तो फिलहाल सबको मिल चुकी है लेकिन पहली बार फिल्म के डारेक्टर ने इस रोल पर और ज़ादा डिटेलिंग के साथ बात की है जैसा कि शारुक के बारे में सब जानते हैं कि वो फिल्म में टाइटल लिग पठान का रोल प्ले कर रहे हैं जो की एक रो एज़न्ट है दिपिका उसका प्यार है और जॉन उनका दुश्मन लेकिन खुद जॉन की जिंदगी कैसी है उनका करदार कितना एहम है इन तमाम बातों पर फिल्म के डारेक्टर सिधार्थ आनन ने पहली बार कुछ खुला से किये हैं सिधार्थ ने जॉन के करदार पर क्या कुछ कहा है ये देखिए जी हाँ अकॉर्डिन टू सिधार्थ उन्होंने इस किरदार के लिए जॉन अबराहम के अलावां किसी और के बारे में नहीं सोचा उनके हिसाब से जॉन है विलन का रोल परफेक्टली प्ले कर सकते थे और ऐसे में सिधार्थ ने खुद बताया कि जॉन को जब इसके लिए अप्रोच किया गया तो जॉन ने इस रोल के लिए हाँ कहा तो सिधार्थ सूपर एक्साइटेड हो गए थे अब एक निउस एजेंसी से बात चीत के दोरान सिधार्थ ने बताया कि फिल्म पठान को लारजन देन लाइफ बनाने के लिए उन्हें एक खतरनाक विलन की जरुरत थी जो लारजन देन लाइफ जैसा ही हो ऐसे में मेकर्स किसी ऐसे विलन को चाहते थे जो खतरनाक होने के साथ साथ डीसेंट भी हो और स्क्रीन पर जिसकी प्रेजन्स आग लगा दे लिहाज़ा पठान में विलन का करदार जॉन अबराहम को माइंड में रखकर ही लिखा गया था सिधार्थ ने जॉन को लेकर आगे कहा जॉन अबराहम ही हमारी पहली और एकलोते चोईस थे और हम इस बाग को लेकर डैम शोर थे कि हमें एक ऐसा विलन चाहिए जिसको हमेशा अपने मेमरीज में जिन्दा रखा जाए मुझे ये देखकर बहुत खुशी हो रही है कि खुन जमाँ देने वाले एड्रेना लाइन पंपिंग विलेंग के तौर पर जॉन को लोगों से गजब कत हुआ धार रेस्पॉंस मिलता जा रहा है जान स्क्रीन पर पठान के एकदम अपॉजिट है और हमने इनकी राइवलरी को बेहत शांदार बना दिया है ये एक जबरदस्त थ्रिलिंग कॉम्पोटिशन भी होने वाला है आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शारुक खान और जॉन अब्राहम पहले बार स्क्रीन शेयर करने जा रहे हैं इसे फिल्म में जॉन फॉल फ्लैश रोल में दिखाई देने वाले हैं और हीरो पर भारी भी पढ़ने वाले हैं खेर शारुक खान और जॉन अब्राहम को स्क्रेंस पर एक दूसरे के आमने सामने देखने के लिए आप कितने जादा एक्सवाइटेड हैं बताएए हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में आप बिलकुल भी मिस्ना कर पाएं